अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Khalid Technical यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं tecno spark 10 pro की। दोस्तों ये smartphone है Pakistan के अंदर लॉन्च कर दिया गया रिसेंटली और इसकी जो काफ़ी धूम है, क्योंकि इसकी जो लुक देखे ना आप, लुक भाई बहुत कमाल है। बैक की तरफ लेदर टेक्सचर है और इसकी जो लुक है पहले ही देखते, जब पहली बार देखते हैं ना तो आपको इससे प्यार सा हो जाता है। तो देखते हैं क्या इसकी लुक ही है सिर्फ या और भी इसके अंदर फीचर दिए गए हैं या नहीं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते जा लेते हैं मुकम्मल डिटेल से। दोस्तों पहले हम smartphone की अनबॉक्सिंग करेंगे, बाद में क्विक आपको review दूंगा और इसका फुल review जल्दी पोस्ट होने वाला है, साथ में कैमरा टेस्ट भी पोस्ट होगा। तो stay tuned for the videos. उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को दबा लें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। कमेंट्स के अंदर बताइएगा, मुझे कोई सजेशन दीजिएगा कि मैं अपनी क्वालिटी को मजीद कैसे इंप्रूव कर सकता हूँ, कौन कौन सी ऐसी चीज़ें आपके लिए ला सकता हूँ जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो। तो दोस्तों ये आ चुका है टेक्नो का स्पार्क 10 pro। तो इसको ओपन करते हुए देख लेते हैं इन दी बॉक्स आपको क्या क्या देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ कुछ स्पेसिफिकेशन मेंशन है, जैसे कि इसके अंदर सोलह जी बी रैम मेंशन है, आठ जी बी एक्सटेंडेड मतलब आठ जी बी रैम है और एक सौ अट्ठाईस जी बी internal storage है। बैक की तरफ की अगर बात करें, यहाँ कुछ और चीज़ें मेंशन है। जी एटी एट का प्रोसेसर है, पचास मेगा पिक्सल का अल्ट्रा क्लियर कैमरा है और सिक्स पॉइंट एट इंचज़ का full H D plus ninety hertz का रिफ्रेश रेट है। मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ, आजकल की रेंज में, आजकल के दौर में नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट पचास के अंडर बहुत मुश्किल हो चुका है और ये इस फ़ोन ने जो है इसको कह लें कि इस को डील को ब्रेक कर दिया, जो कि बहुत अच्छी बात है। और यहाँ यहाँ हार्ड वेयरिंग स्टारी ग्लास और काफ़ी चीज़ें मेंशन है, जैसे ओपन करते हैं देख लेते हैं। और सेल्फी भी बत्तीस मेगा पिक्सल की, ये भी अच्छी बात है। जैसे ओपन कर लेते हैं देख लेते हैं इन दी बॉक्स आपको क्या क्या चीज़ें जो हैं वो देखने को मिलती हैं। ये हमारा मेन बॉक्स आ चुका है, इसके अंदर ही सारी चीज़ें होंगी। अब हमें ये कुल्हाड़े की ज़रूरत नहीं, कुल्हाड़े को भी साइड पे रखते हैं और मेन बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। ये मेन बॉक्स ओपन हो चुका है। मेन बॉक्स के अंदर आपको जो फ़ोन देखने को मिलता है, सारी स्पेसिफिकेशन वही मेंशन है जो बाहर मेंशन थी। यहाँ robust smooth magic skin, back की तरफ से लेदर टाइप के अंदर ये फ़ोन आता है और उसे इस तरह का नाम दिया इन्होंने, जो कि बहुत औखा है हमारे लिए इंग्लिश में पढ़ना, क्योंकि इंग्लिश में हमारा हाथ नहीं, हमारा लात भी तंग है। तो यहाँ जो इसको ओपन कर लेते हैं। बॉक्स के अंदर की कुछ चीज़ों की बात करें तो बॉक्स वही टेक्नो स्टाइल में आपको देखने को मिलता है। एक सिलिकन केस है जो कि साइडें सीधी के साथ आता है और साइडें इसकी मैट फिनिशिंग के अंदर है, जो कि अच्छी बात बन जाती है। ये आप देख सकते हैं, ये सिलिकन केस काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, तो इसको भी हम रखते हैं साइड पे। इस कुछ कापियाँ और किताबें देखने को मिलती हैं, मतलब कापी एक ही है, हाँ वारंटी कार्ड, जो कि अच्छी बात है। एक यहाँ दोस्तों आपको टाइप सी की केबल देखने को मिल रही है जो कि ऑरेंज शेड के अंदर है। एक आपको चार्जर देखने को मिल रहा है, इस चार्जर की रेटिंग भी चेक कर लेते हैं कि भाई कितना जो है पानी में है ये। और यहाँ ये चार्जर है अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ आता है, जो कि अच्छी बात है। और एक सिम इजेक्टर टूल है, बाकी इसके अंदर डब्बे के अंदर कुछ नहीं है, डब्बा हो चुका है खाली। ये आ चुका है हमारे पास मेन फ़ोन, इसी का हमें इंतज़ार था, हमारा प्यारा दुलारा 10 pro। इसको ओपन कर लेते हैं।
ओ हो what a look, बहुत ही कमाल की लुक के अंदर आता है दोस्तों। मैं बड़े अरसे बाद कोई ऐसा smartphone देख रहा हूँ जो इतनी अच्छी लुक के अंदर आ रहा है। यकीन करें ऐसे smartphone जो है वो देखने को मैं तरस गया था। अरसे बाद ऐसा smartphone देख रहा हूँ जो इतनी कमाल की लुक के अंदर आ रहा है। लेदर टेक्सचर है, ऊपर की तरफ भी लेदर है लेकिन वाइट कलर का लेदर है और ये वाकई में लेदर है जो कि बहुत अच्छी बात बन जाती है। और बैक की तरफ कैमरा की लुक आप देख सकते हैं, तीन कैमरा है, बड़ी बड़ी आंखें दी गई हैं। एक आपको यहाँ फ्लैश भी इसके अंदर देख, बल्कि तीन कैमरे नहीं दो कैमरे हैं, यहाँ एक फ्लैश दिया गया और ये पता नहीं क्या चीज़ लगाई गई है। और यहाँ दोस्तों राइट साइड पे फिंगरप्रिंट स्कैनर है, वॉल्यूम रोकर्स हैं, लेफ्ट साइड पे आपको सिम वाली मोरी देखने को मिलती है, ऊपर वाली साइड पे कुछ नहीं है, नीचे वाली साइड पे एक टाइप सी पोर्ट है, थ्री पॉइंट फाइव जैक है, एक माइक है, एक स्पीकर है। तो इसे ऑन कर लेते हैं और देख लेते हैं हिंदी बॉक्स। आपको फ़ोन के अंदर दोस्तों क्या क्या देखने को मिलता है। यहाँ ऊपर पंच होल डिस्प्ले है मेरे ख्याल में, जी हाँ पंच होल डिस्प्ले है। तो फ़ोन जो है हमारा ऑन हो चुका है। अगर कुछ डिस्प्ले क्वालिटीज़ की बात करें, सिक्स पॉइंट एट इंच का बड़ा डिस्प्ले है और दोस्तों काफ़ी कमाल का डिस्प्ले है। और इसका 90 हर्ट्ज़ भी चेक करते हैं कि 90 हर्ट्ज़ कितना स्मूथ है, कि वाकई में स्मूथ है कि नहीं। तो इसको जो है सेटिंग के अंदर जाते हैं, इसका 90 हर्ट्ज़ यहाँ से ऑन करते हैं। और ten eighty P plus की resolution है। मैं बड़ा हैरान हो रहा हूँ कि अभी भी जो smartphone ब्रांड्स हैं वो कोशिश कर रहे हैं, स्पेशली टेक्नो, जो कि जिसे हम थम्स अप देते हैं कि आपने 90 हर्ट्ज़ की स्क्रीन इस रेंज के अंदर दी। 90 हर्ट्ज़ अच्छा काम कर रहा है, काफ़ी स्मूथ है। तो उसके अलावा अगर हम बात करें इसके कैमरा की, कैमरा को भी फर्स्ट इंप्रेशन में टेस्ट कर लेते हैं। इसका फुल कैमरा review भी मैं लेके आऊँगा। कैमरा भी काफ़ी अच्छा है और बैक की तरफ सिंगल कैमरा वर्किंग में है, फ्रंट की तरफ सिंगल कैमरा वर्किंग में है, बत्तीस मेगा पिक्सल का। तो मजीद इसके अंदर अगर स्पेक्स की बात करें, एंड्रॉयड थर्टीन आपको आउट ऑफ the box देखने को मिल रहा है, जो कि मुझे अच्छी बात लगी। इसके ऊपर वाली साइड पे अबाउट फ़ोन होगा, जी हाँ। तो यहाँ जो है आपको Android thirteen out of the box, Helio का जी एटी एट प्रोसेसर है। प्रोसेसर बिट लो है, लेकिन इस रेंज के अंदर इतने स्पेक्स दे देना यही बड़ी बात होती है। टेन एटी पी प्लस की resolution है, टेन एटी पी प्लस की resolution है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, ट्रॉमर की फास्ट चार्जिंग है, पचास मेगा पिक्सल का डुअल कैमरा है। और इसके कैमरा कुछ सैंपल्स भी आपके साथ शेयर करूँगा, तो देखिएगा। बाकी फ़ोन की ओवरऑल लुक जो है मुझे काफ़ी पसंद आई। अपने इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग देख ली, फ़ोन की लुक जो है वो काफ़ी कमाल है, आप देख सकते हैं। फ़ोन जो है लुक के अंदर बहुत ही ज़्यादा हैवी है। इस रेंज में इस तरह की लुक कोई भी फ़ोन प्रोवाइड नहीं करता है, ये मैं शर्तिया कह सकता हूँ। और बैक की तरफ लेदर है, ये ब्लैक लेदर है, ये वाइट लेदर है, लेकिन पूरा टेक्सचर लेदर का है। और साइड आपको जो है वो देखने को मिलती है मेटल टाइप, और इसकी जो साइडें हैं ना ये आपको फ्रोस्टेड लुक के अंदर देखने को मिलती है। फ्रंट की तरफ एक बेजल स्क्रीन है, आप देख सकते हैं फ्रंट की तरफ बहुत बड़ी स्क्रीन है, बेजल स्क्रीन है, टेन एटी पी प्लस की resolution है। और इसके अलावा भी ये जो स्क्रीन है आप कह सकते हैं लंबी ज़्यादा है, मतलब कि इसकी एस्पेक्ट रेशो जो है वो काफ़ी अच्छी है, जिससे आप इसको काफ़ी स्मूथली जो है वो इस्तेमाल कर पाएंगे। मैं समझता हूँ कि टेक्नो का इस रेंज का one of the best smartphone है ये, जो आपको कम रेंज के अंदर अच्छी परफॉर्मेंस और अच्छे स्पेक्स और अच्छी जो है वो लुक्स प्रोवाइड करता है, जो कि हर बंदा आपसे पूछेगा कि भाई ये कौन सा smartphone आप यूज़ कर रहे हैं, तो ये वो वाली लुक है। बहुत कमाल की बात कि इसको टेक्नो कहता है कि ये मैजिक स्किन जो है वो है, मतलब कि इसको नाम मैजिक स्किन का दिया गया, वैसे तो यही कहना है कि लेदर ही है। तो बाकी जो है अपना इसका जो कैमरा है वो ओवरऑल मुझे काफ़ी अच्छा लगा। कैमरा के जो आप कह लें कि पिक्चर्स थी, जो क्वालिटी थी ओवरऑल इस रेंज के हवाले से, क्योंकि ये smartphone बहुत ही अच्छी रेंज के अंदर आता है। Pakistan के अंदर अभी पचास हज़ार से नीचे ऐसा smartphone मिलना बहुत ही मुश्किल है और ये smartphone 44,000 के अंदर मार्केट के अंदर अवेलेबल करवाया गया, जो कि मैं समझता हूँ एक बहुत अच्छी रेंज है। छः एक सौ अट्ठाईस का वेरिएंट है, साथ में आठ जी बी एक्सटेंडेड है, साथ में आपको माइक्रो एस डी कार्ड की सपोर्ट देखने को मिलती है, डुअल सिम सपोर्टेड है और smartphone जो है ओवरऑल काफ़ी अच्छा है। और आप सामने की तरफ देख रहे होंगे जो कैमरे वाली मगोरी है ना वो थोड़ी बड़ी है, मतलब कि आप देखें थोड़ी सी बड़ी है, क्योंकि इसके अंदर जो कैमरा जो साइज़ है, जो कैमरे का वो कह सकते साइज़ है वो बड़ा है और बत्तीस मेगापिक्सल की सेल्फी है। तो अगर आप इससे फ़ोटो लेंगे तो आपको पता चलेगा कि वाकई आपने कैमरा से फ़ोटो ली है और क्वालिटी वाकई में आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव देखने को मिलती है। अंदर टाइप सी की सपोर्ट है, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक है, साथ इस बार टेक्नो ने हैंड फ्री नहीं दी है, लेकिन आपको साथ चार्जर देखने को मिलता है जो कि अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। यहाँ जो है एक स्पीकर है, डुअल स्पीकर नहीं है, सिंगल स्पीकर के साथ ये फ़ोन आता है। आपको जो है बैक की तरफ फ्लैश देखने को मिलता है, फ्रंट वाला फ्लैश भी चेक कर लेते हैं, टेक्नो अक्सर ना फ्रंट वाली साइड पे फ्लैश देता होता है। तो जी हाँ दोस्तों, फ्रंट पे भी आपको यहाँ फ्लैश दिया गया है, जो कि अच्छी बात बन जाती है। तो एक फुल फीचर पैक फ़ोन है। अगर अनबॉक्सिंग और फर्स्ट इंप्रेशन की मैं बात करूं, मुझे smartphone काफ़ी पसंद आया। तो अगर आप खरीदने जा रहे थे, जी हाँ ज़रूर दोस्तों आप इसे खरीद सकते हैं। ये आपके लिए एक वैल्यू फॉर मनी smartphone हो सकता है। कम रेंज के अंदर आपको अच्छे स्पेक्स प्रोवाइड करता है, इसमें अच्छी लुक भी प्रोवाइड करता है। बाकी इसका फुल review और कैमरा टेस्ट जल्द इस चैनल पे पोस्ट होगा, उसके लिए सब्सक्राइब कर लें। तो आज की वीडियो में इतने साथ, फिर वीडियो के साथ, अल्लाह हाफिज़।